नमस्ते, मेरा नाम है प्रशांत और आज हम लोग पढ़ेंगे Indian Penal Code. ठीक है, 1860 में ये कोड आया था, इसीलिए 1860 लिखा हुआ है। बट एक थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए, मैं थोड़ा सा स्लो चलता हूँ, बेसिकली स्लो पढ़ाऊँगा, ये कहने का मतलब है। आ, थोड़ा सा वीडियोस लंबा होगा क्योंकि आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। बेसिकली इस वीडियोस में हम लोग introduction and history part of IPC को पढ़ेंगे और ये आपका पूरा क्लियर हो जाएगा, आपको बस बने रहना है, ठीक है। और एट लास्ट में आपका जो भी मैं यहाँ पे पढ़ाऊँगा ना, वो सारा आपको पीडीएफ के फॉर्म में टेलीग्राम पे या फिर आ, मैं लिंक डाल दूंगा, वहाँ से आपको मिल जाएगा। तो आज का हमारा टॉपिक है क्या, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Indian penal code. I think आप लोग सारे लोग सुने होंगे इसके बारे में, यदि आप Law student हैं तो डेफिनेटली सुने होंगे आप। 1860 मैं ना हर एक वर्ड को आपको डिस्कस करूंगा और हर एक वर्ड आप जो यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये कोई ऐसे नहीं लिखा गया है, ये जो वर्ड आप देख रहे हैं ऐसे नहीं लिख दिया गया ये, ठीक है। इसके पीछे भी कुछ ना कुछ रीजन रहा होगा, ठीक है। तो प्लीज़ आप थोड़ा सा लंबा होगा वीडियोस, मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि थोड़ा लंबा होने वाला है, क्योंकि आराम से समझेंगे हम लोग। ये वीडियोस आप यदि पूरा देख लिया ना तो आपको कोई और वीडियो देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप बने रहिए लास्ट तक, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं Indian Penal Code. देखिए इसमें आप वो वर्ड देख रहे हैं ना, इंडियन। एक मिनट पहले हम लोग हिंदी में लिख लेंगे इसको ना, हिंदी में तो ऑटोमेटिक थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा I think. Indian means हम लोग सभी को पता है, हम लोग भारतीय हैं ना, भारतीय। पीनल मीन्स क्या होता है, दंड, दंड एंड कोड मीन्स होता है संहिता। तो हम लोग क्या बोलते हैं, अरे आप लोग सारे लोग मूवी देखते होंगे ना, मूवी में भी तो बोलता है भारतीय दंड संहिता, बेसिकली इसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग। आप यहाँ पे एक चीज़ देखिए, एक चीज़ को देखिए, इन ipc में ऐसे कुछ भी नहीं लिखा गया, उसके सबके पीछे कुछ ना कुछ रीज़न है लिखने के पीछे। ये जो इंडियन लिखा हुआ है ना, इसके पीछे ये जो भारतीय लिखा हुआ है, इसके पीछे क्या मतलब है, इसके पीछे ये क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है ये जो एक्ट है ना ipc, ये जो एक्ट है ipc, ये अप्लाइज होगा, इट लिख लेते हैं इसको हम लोग थोड़ा सा, ये अप्लाइज होगा होल इंडिया पे, ठीक है। It applies to होल इंडिया, ठीक है। यहाँ पे भारतीय लिखने का यही मतलब है, ये अप्लाई होगा होल इंडिया पे। और आप यहाँ पे एक वर्ड देख रहे हैं ना, पीनल, क्या पीनल मीन्स दंड। हम लोग भी बदमाशी करते हैं तो दंड मिलता है ना, पनिशमेंट मिलता है। तो बेसिकली शायद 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 ये जो पीनल कोड है ना, किसकी बात कर रहा है, शायद पनिशमेंट की बात कर रहा है, मुझे लग रहा है ऐसा। आपको भी लग रहा होगा, दंड तो लिखा हुआ है ना। यदि आपसे कोई पूछे भाई पनिशमेंट, सॉरी पीनल मीन्स क्या होता है, तो आप उसको बताएंगे पीनल मीन्स पनिशमेंट होता है यार, खुद लिखा हुआ देखो, मैं कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ, आप यहाँ देखिए, यहाँ पे खुद भी खुद ब खुद लिखा हुआ है भाई। और इसके बाद एक वर्ड है ना अपने पास, क्या है वर्ड, संहिता। ये वर्ड पे अभी थोड़ा सा लंबा हम लोग बात करेंगे क्योंकि I think काफ़ी लोगों को नहीं पता होगा क्या होता है। आप लोग सुनते हैं ना code and act, CrPC सुनते हैं ना, criminal procedure code, Indian penal code, और आप काफ़ी टाइम एक्ट सुनते हैं, motor vehicle act, contract act. थोड़ा सा इसका डिफरेंस भी आपका यहाँ से क्लियर हो जाएगा। ये कोड समझते हैं हम लोग थोड़ा सा। ये जो वर्ड है ना कोड, अभी वीडियो पॉज करके आप थोड़ा सा कोड के बारे में सोचिए, ठीक है। मैं आपको ना थोड़ा सा पीछे ले चलता हूँ, कब, बिफोर 1860, ठीक है, बिफोर 1860 आपको हम ले चलता हूँ। और बिफोर 1860 अभी हम लोग क्या चल रहा है, 2020 चल रहा है ना। 1860 में हम लोग किसके अंडर थे भाई, इस टाइम हम लोग ब्रिटिश के अंडर थे, तो हम लोग क्या कहलाते थे, ब्रिटिश इंडिया कहलाते थे हम लोग। तो बेसिकली ब्रिटिश इंडिया के टाइम में आप जब देखेंगे ना, तो ब्रिटिश इंडिया दो में बटा हुआ था। एक होता था क्या, प्रेसिडेंसी टाउन, दूसरा होता था प्रोविंस, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे बोलना मतलब क्या है, ये जो ब्रिटिश इंडिया है ना, ये एडमिनिस्ट्रेट होता था डिफरेंट डिफरेंट एक्ट से, ठीक है, सेवरल एक्ट से ये एडमिनिस्ट्रेट होता था। इसको आपको बस यहाँ ध्यान रखना है कि ब्रिटिश इंडिया 1860 से पहले की हम बात कर रहे हैं, 1860 से पहले ब्रिटिश इंडिया सेवरल एक्ट से एडमिनिस्ट्रेट होता था, ठीक है। और उस टाइम मोहम्मडन law भी चलता था ना, आप लोगों को ये पता होगा, मोहम्मडन law से भी मोहम्मडन criminal law, ठीक है, एंड हिंदू criminal law से भी हम लोग मीन्स हम इंडियंस एडमिनिस्ट्रेट होते थे। 1860 से पहले की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक I think कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको इतना पता होगा। हाँ, अब आते हैं हम लोग कोड पे। कोड क्या होता है? कोड बेसिकली होता है कि मतलब ये लॉज जो है ना पहले से एग्जिस्ट कर रहा है। देखिए अभी हम लोग क्या देखें कि इंडिया में ना काफ़ी सारा डिफरेंट डिफरेंट सेवरल एक्ट है। ये जो आप डॉट देख रहे हैं ना, ये एक्ट है, ठीक है। काफ़ी सारा एक्ट है, मोहम्मडन law है, criminal law है, तो ये काफ़ी सारा एक्ट से हम लोग एडमिनिस्ट्रेट हो रहे हैं, ठीक है। कोड क्या करता है बेसिकली, ये जो काफ़ी सारा सेवरल एक्ट है ना, इसको हम लोग क्या किए हैं एक अरेंज फॉर्म में, ठीक है, सिस्टमेटिक फॉर्म में। ये लॉज आप लोग देख रहे हैं ना पहले से है। एक मिनट हम लोग ipc बनाते हैं। ये सेवरल एक्ट है, मोहम्मडन law है, इसमें सारा कुछ है, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये पहले से है अपने पास अवेलेबल, ये पहले से है, कुछ लॉज अपने पास पहले से है। कोड में बेसिकली हम लोग क्या करें, एक सिस्टमेटिक वे में ये जितना सारा law है ना, ये जितना सारा law आप देख रहे हैं ना, ये जितना सारा लॉज देख रहे हैं, हम लोग इसको यहाँ पे अरेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं, ये जो कोड है ना, ये जो Indian Penal Code है, इस कोड में जो भी लॉज हम लोग अभी डाले हैं, जो भी लॉज हम लोग डाले, ये पहले से एग्जिस्ट कर रहा है। आप यहाँ देखिए ना, ये law तो पहले से यहाँ पे एग्जिस्ट तो कर रहा है भाई, कर रहा है कि नहीं? ये लॉज पहले से यहाँ एग्जिस्ट कर रहे हैं। कुछ हम लोग नया पास किए हैं क्या? कुछ नया बनाए हैं? आप देख रहे हैं यहाँ पे, आप देखिए, सोचिए, कुछ भी नया हम लोग नहीं बनाए भाई। यहाँ पे जो अवेलेबल है ना, उसी को हम लोग यहाँ पे बेसिकली अरेंज कर दिए हैं और कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब देखिए कुछ नया यहाँ पे पास नहीं हो रहा है। ये लॉज बेसिकली ये जो कोड है, ये पहले से यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहे थे, पहले से यहाँ पे अवेलेबल था। हम लोग ipc में उसको एक तरह से सारा लॉज को, ये जितने सारे लॉज है ना, ये सबको हम लोग एक जगह यहाँ पे ले आए, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलेंगे कोड। लेकिन एक्ट क्या होता है? एक्ट आप देखते होंगे, एक्ट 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 का देखते हैं हम लोग थोड़ा सा। एक्ट में क्या होता है ना, एक मिनट, इसका भी थोड़ा एग्जाम्पल से हम लोग को ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। जैसे कि हमारा सोसाइटी है ना, ये सोसाइटी हमारा, सोसाइटी में क्या हुआ, पहले काफ़ी कम गाड़ियाँ होती थी रोड पे, काफ़ी कम एक्सीडेंट होता था, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, काफ़ी ज़्यादा गाड़ी का जनसंख्या बढ़ गया अपने रोड पे और काफ़ी लोगों का एक्सीडेंट होने लगा। तो प्रॉब्लम क्या क्रिएट हुआ सोसाइटी में, प्रॉब्लम एक अपने सोसाइटी में क्या आया, एक्सीडेंट काफ़ी होने लगा, है ना, एक्सीडेंट होने लगा। तो एक्सीडेंट हुआ तो गवर्नमेंट क्या देखा, गवर्नमेंट क्या, अरे यार तो काफ़ी ज़्यादा एक्सीडेंट हो रहा है। तो ये एक्सीडेंट को देखते हुए गवर्नमेंट क्या किया, एक रूल बना दिया, ठीक है, रूल बेसिकली आप इसको रूल नहीं, यहाँ पे एक्ट ले लेते, इतने बच्चे हम लोग नहीं हैं। बेसिकली गवर्नमेंट एक नया law बनाया, चलिए इसको एक्ट भी नहीं बोलेंगे अभी हम लोग, गवर्नमेंट नया लॉज बनाया, ठीक है, जिसमें कि लिखा हुआ है कि आप यदि इतना की स्पीड में नहीं चलाएंगे, ट्रैफिक पे आपको रुकना है। तो प्रॉब्लम था सोसाइटी में, एक्सीडेंट काफ़ी हो रहा था, ट्रैफिक बढ़ रहा था, कोई लॉस पहले नहीं था। आप एक बात यहाँ देखिए, जब गवर्नमेंट यहाँ पे लॉज बना रही थी, पहले कोई law एग्जिस्ट करता था क्या? नहीं था। यहाँ पे कुछ नया law गवर्नमेंट बनाया, कुछ नया बनाया, यहाँ पे पार्लियामेंट में पास कराए के फिर इनएक्ट हुआ, फिर बेसिकली पार्लियामेंट में law पास हुआ, फिर यहाँ पे बना। यहाँ पे कोई law पहले से एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, समझ रहे हैं आप, यहाँ पे कोई law पहले से एग्जिस्ट नहीं कर रहा। लेकिन कोड में क्या होता था, कोड में पहले से law एग्जिस्ट करता था और हम लोग उसको बेसिकली कोडिफाई करते थे, अरेंज कर देते थे, एक जगह ले आते थे। लेकिन एक्ट में ऐसा नहीं होता है। एक्ट में सोसाइटी में, अपने सोसाइटी में कुछ नया प्रॉब्लम आता है, उस प्रॉब्लम को देखते हुए जो गवर्नमेंट होता है पार्लियामेंट में law बेसिकली बिल पास करके law बनाता है, एक्ट बनाता है। तो एक्ट क्या होता है, एक नया सब्जेक्ट पे बाद में चल के एक बेसिकली एक्ट पे काफ़ी लंबा बोला जा सकता है, बट आप यहाँ पे एक चीज़ समझिए, बेसिक डिफरेंस समझिए, कोड एंड एक्ट में क्या डिफरेंस है। कोड बेसिकली लॉज पहले से अवेलेबल होता है, पहले से law एग्जिस्ट करता है, उसको हम लोग एक जगह ले आते हैं, और एक्ट में बेसिकली एक नया सब्जेक्ट पे हम लोग नया law बनाते हैं, ठीक है। तो आप एक्ट जहाँ पे लिखा हुआ होगा आप समझ जाएंगे, अरे पार्लियामेंट में पास कराया गया, एक नया टॉपिक पे एक्ट बनाया, ठीक है। बस बेसिक डिफरेंस ध्यान रखना, ये पहले से एग्जिस्ट नहीं करता एक्ट, और कोड पहले से होता है, ठीक है। तो I think यहाँ तक आप लोगों का क्लियर हो गया होगा कोड। ये जो Indian Penal Code में कोड था, कोड का फंडा जो है वो क्लियर हो गया होगा। इसके बाद इसमें एक वर्ड था ना, 1860। आप ये वीडियोस यदि देख लेना, थोड़ा लंबा हो सकता है बट आप ये वीडियोस देख लेना, introduction and history of IPC आपका क्लियर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। हम लोग देखे थे ipc में लास्ट में लिखा हुआ था 1860, है ना। तो ये जो 1860 है, आप थोड़ा सा इसमें क्या सोचिए, आप थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाइए। 1860 आपको सोचना है, आप जितना सोचेंगे ना law में, जितना सोचेंगे, जितना लॉजिक लगाएंगे ना, उतना आपको काम आएगा ये, ठीक है। आपको सोचना है 1860 में हम लोग का जो इंडिया था, इस पे किसका रूल था। 1860 में इंडिया जो है, इंडिया जो है ये किसके अंडर था? हम लोग ब्रिटिश के अंडर थे, हम लोग ब्रिटिशर्स, ठीक है, हम लोग ब्रिटिशर्स के अंदर थे, इसको ध्यान रखना है आप लोगों को। तो 1860 में इंडिया ब्रिटिशर्स के अंडर था। तो यहाँ पे एक चीज़ क्लियर है, यदि ipc 1860 में बना है, आपको एक बात बता देते हैं पहले, ये जो 1860 है ना, इस डेट में ipc इनैक्ट हुआ था। तो बेसिकली इस टाइम हम लोग ब्रिटिश के अंडर थे, तो जाहिर सी बात है हमारे लिए law कौन बनाया होगा। हाँ, ये जो ipc है, आप बोल रहे हैं कि सर 1860 में ये law एनेक्ट हुआ है और उस टाइम हम लोग ब्रिटिशर्स के अंदर थे, तो हमारे लिए ये law कौन बनाया है? हमारे लिए ब्रिटिशर्स बनाए हैं, है कि नहीं? I think यहाँ से क्लियर हो गया। और एक बात बताइए, हम लोग को इंडिपेंडेंस कब मिला है? हम लोगों को इंडिपेंडेंस मिला है 1947 से, और ये law कब का है? 1860 का है। तो यहाँ से एक चीज़ क्या क्लियर हो रहा है, ये जो law है ना इंडिपेंडेंस से पहले का है। तो यहाँ पे एक पॉइंट हम लोग बोल सकते हैं क्या ये law प्री इंडिपेंडेंस है? ये law प्री इंडिपेंडेंस है। अब यहाँ से एक चीज़ और हम लोग देखते हैं, हाँ, यहाँ से एक चीज़ अपना देखते हैं, ब्रिटिश इंडिया का थोड़ा कहानी देखते हैं। अब थोड़ा सा हम लोग ना 1860 जो ये वर्ड है ना, इसका हिस्ट्री में चलेंगे हम लोग। आखिर ये 1860 में इनैक्ट कैसे हुआ, ipc 1860 में कैसे आया, इसके बारे में हम लोग देखेंगे। 1860 में हम लोग ये तो जान रहे हैं कि उस टाइम ब्रिटिश इंडिया था, ये बात हम लोग जान रहे हैं। देखो 1834 का थोड़ा एक बार ले चलते हैं आप लोगों को हम लोग। अब बात करेंगे 1834 में, ठीक है।
काफ़ी टाइम पहले 1860 से। 1834 के पहले क्या होता है, 1834 के बिफोर में क्या होता है, यहाँ तो आपको पता है ना, अ, इंडिया जो है, थोड़ा सा लिख लेते हैं हम लोग, इंडिया Hindu Law, इंडिया में कौन कौन सा law चलता था, Hindu Law, मुस्लिम्स law, इसी से गवर्न होते थे ना। यहाँ पे इंडिया में क्या था, कोई यूनिफॉर्म law था क्या? हाँ, कोई यूनिफॉर्म law नहीं था, नो यूनिफॉर्म law. बेसिकली यहाँ पे ना काफ़ी कंफ्यूजन था, काफ़ी प्रॉब्लम था इंडिया में। यहाँ पे कुछ लोग Hindu Law से, इसमें काफ़ी फ्लॉज था। तो 1834 में, 1834 में एक पर्सन थे, एक पर्सन थे जिसका नाम था लॉर्ड थॉमस एमिंगटन मैकॉले, मैकॉले यहाँ पे आएगा, ठीक है। ये एक पर्सन थे, ये यहाँ पे क्या नोटिस किए कि यार यहाँ तो कोई यूनिफॉर्म law है ही नहीं इंडिया में, है ना, यहाँ पे कोई यूनिफॉर्म law नहीं है। तो ये जो मैकॉले थे, ये क्या देखे, ये गए ब्रिटिश पार्लियामेंट। ब्रिटिश पार्लियामेंट में ये वहाँ पे बताए लोगों को कि इंडिया का ऐसा सीन है, यहाँ पे कोई यूनिफॉर्म law नहीं है, एक यूनिफॉर्म law यहाँ पे आना चाहिए, ठीक है। फिर क्या होता है, आप टाइमलाइन को ध्यान से देखते जाइए। ब्रिटिश पार्लियामेंट के पास गया, देखा तो ब्रिटिश पार्लियामेंट को इनका जो थॉट है ना अच्छा लगा। बेसिकली यहाँ पे कोई यूनिफॉर्म law नहीं है। ये सोचते क्या थे, मैकॉले क्या सोचते थे कि पनिशमेंट सबके लिए सेम होना चाहिए, ठीक है। ये मैकॉले साहब क्या सोचते थे भाई, पनिशमेंट सेम फॉर ऑल। लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या देखें, पनिशमेंट सेम नहीं था, यूनिफॉर्म law नहीं था। इनका मानना था पनिशमेंट जो है ना सेम होना चाहिए, ठीक है। तो ये ब्रिटिश पार्लियामेंट में बताया, और ब्रिटिश पार्लियामेंट क्या किया, 1833 का देखो यहाँ पे 1833, ठीक है, 1833 में एक चार्टर लाया गया, चार्टर एक्ट भी लिख सकते हो, चार्टर ऑफ 1833 के, ठीक है, और एट, चार्टर ऑफ 1833, आ, लाया गया। और इस चार्टर के द्वारा क्या किया गया ना, इस चार्टर के द्वारा, इस चार्टर के द्वारा 1834 में, 1834 में फॉर्मेशन किया गया, 1834 में फॉर्मेशन किया गया first law commission of India का, first law commission of India. तो आपसे कभी कुछ पूछा जाए या फिर जनरल नॉलेज के लिए आपको ध्यान रहेगा। तो ये जो फर्स्ट law कमीशन है ना, ये फर्स्ट law कमीशन का जो फॉर्मेशन है किस चार्टर के द्वारा होता है, किस चार्टर के द्वारा होता है भाई, तो इसका फॉर्मेशन होता है, इसका फॉर्मेशन होता है चार्टर ऑफ 1833। तो अभी हम लोग देख लिए कि, आ, 34 में ना, 1834 में फॉर्मेशन हो गया फर्स्ट law कमीशन का। अब इसमें जाहिर सी बात है सबसे बड़ा रोल मैकॉले का था, तो इसका चेयरमैन कौन होगा भाई, चेयर्ड बाय, या फिर हम लोग बोल सकते हैं प्रीसाइडेड, प्रीसाइडेड बाय कौन होंगे जल्दी बताइए आप लोग। जाहिर सी बात है मैकॉले ही होंगे, मैकॉले, मैकॉले, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोग 1834 में देख लिए। इसके बाद क्या होता है, 1834 में हम लोग देखिए फर्स्ट law कमीशन बन गया और इसका प्रिसाइडेड, सॉरी, इनको प्रिसाइड कर रहे थे, एक पेज ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से देखिए आप लोग, एक सवाल आता है कि ठीक है सर, फॉर्मेशन तो हो गया फर्स्ट law कमीशन का, आखिर ये फर्स्ट law कमीशन का पर्पस क्या था फॉर्मेशन का? क्वेश्चन आता है ना कि ये पर्पस का, सॉरी फॉर्मेशन का पर्पस क्या था। तो क्लियर है इसका पर्पस क्या था। हम लोग देखे थे मैकॉले यहाँ पे देखा कि यहाँ का जो law सिस्टम है वो ठीक नहीं है, लीगल सिस्टम यहाँ का ठीक नहीं है। तो बेसिकली ये लोग का फर्स्ट law कमीशन का पर्पस था फॉर्मेशन का law को रिफॉर्म करना, ठीक है, law को रिफॉर्म करना। यहाँ तक I think कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब हम लोग थोड़ा सा आगे चलते हैं। 1800, हम लोग 1834 में ही थोड़ा सा देख लेते हैं और क्या होता है। 1834 में क्या होता है ना, 1834 में अब मान लो भाई law कमीशन का, law कमीशन का फॉर्मेशन हो गया, first law commission of India का फॉर्मेशन हो गया, तो इसका कुछ काम भी तो होगा कि ऐसे बना दिया मुंह देख रहा है, ऐसा तो नहीं होगा। इसका क्या काम था, इसका देखो ये लोग क्या किए, फर्स्ट law कमीशन वाले लोग क्या किए, एक ड्राफ्ट तैयार किए, D R A F T. ये लोग एक ड्राफ्ट तैयार किए, कब? बेसिकली ये ड्राफ्ट जो हमारा ipc का है ना, समझो ना, ipc का ड्राफ्ट ये लोग तैयार किए। अब देखो ये जो first law commission of India था, ये ड्राफ्ट तैयार किया कब? 1834 में। अब ये जो ड्राफ्ट था ना, ये ड्राफ्ट में जाहिर सी बात है law रिफॉर्म का बातें होंगे, लेकिन ये ड्राफ्ट बेस्ड किस पे था आप, आप लोगों को पता है? नहीं पता है तो देखिए थोड़ा सा। ये बेस्ड ऑन, ये जो ड्राफ्ट था ना, ये बेस्ड था, बेस्ड था इंडियन कस्टम पे, यहाँ का जो भी प्रथा था ना उस पे बेस्ड था। उसके बाद ये ड्राफ्ट बेस्ड था लॉज ऑफ इंग्लैंड पे, लॉज ऑफ इंग्लैंड। इसके बाद civil code, civil, civil code of, civil code पहले लिख देते हैं, सिविल कोड ऑफ 1804। और आपको मैं बता दूं कि इसी कोड का नाम है, इसी कोड का नाम है नेपोलियनिक कोड। इस कोड का नाम नेपोलियनिक कोड क्यों है? क्योंकि ये जो कोड है ना, नेपोलियनिक लाया था। और इस कोड का मैं एक दो पॉइंट आपको बता देता हूँ। ये कोड में ना काफ़ी से रिफॉर्म किया गया, जैसे वेट मेजरमेंट रिफॉर्म किया गया था, करेंसी बेसिकली उस टाइम में ना काफ़ी सारा करेंसी था वहाँ पे, तो उसको ला करके ये एक दो करेंसी पे ला दिए थे। काफ़ी ज़्यादा वेट मेजरमेंट था क्योंकि काफ़ी सारा स्टेट में डिवाइड था, तो काफ़ी, और जैसे कि उस टाइम लेबर के लिए काफ़ी अच्छा काम किए थे नेपोलियन, तो ये कोड में काफ़ी सारा अच्छा कुछ था, ठीक है। प्राइवेट प्रॉपर्टी को ये एबॉलिश कर दिए थे, तो इससे काफ़ी प्रभावित था ipc का ड्राफ्ट 1834 का, ठीक है। खैर एक था लुसियाना कोड। थोड़ा सा टाइम लगता होगा, लेकिन आप यदि देखेंगे साथ साथ नोट बनाएंगे ना, आपका मतलब काफ़ी अच्छा होगा। लुसियाना कोड ऑफ 1825, ठीक है। इससे ना तो हम लोग यहाँ क्या देखें, first law commission of India 1834 में इनका काम भी तो होगा। काम क्या करने लगे ये लोग, ये लोग ipc का ड्राफ्ट चालू किए। अब ड्राफ्ट चालू किए तो वो किस पे बेस्ड था, वो ड्राफ्ट बेसिकली ये लोग यहाँ से प्रभावित थे, यहाँ से लिए थे। इंडियन कस्टम हो गया, ठीक है, इंडियन कस्टम, उसके बाद सिविल कोड, लुसियाना कोड, ये सबसे बेसिकली ये लोग प्रभावित थे। अब तो हम लोग देखें कि 1834 में ड्राफ्ट स्टार्ट हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, ड्राफ्ट स्टार्ट तो हो गया, उसके बाद एटीन, 1835 में क्या होता है, इन 1835 देखो ड्राफ्ट स्टार्ट हो, ड्राफ्ट बन गया। अब ड्राफ्ट बनने के बाद ऐसा थोड़ी लोग घर में रख लेंगे यार, उसको सबमिट तो करेंगे ना। तो 1835 में वो जो ड्राफ्ट बना था ना, ड्राफ्ट जो बना था ना, उसको सबमिट किया गया किसके पास, सबमिटेड टू, इसका नाम थोड़ा लंबा है, हम लोग लिख लेते हैं ऐसे करके यहाँ नीचे से, governor general of India council, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, ड्राफ्ट जो बना था 1834 का, वो सबमिट किनके पास किया गया, governor general of India council के पास। अब एक बात तो है, चलो सबमिट कर दिया, कुछ तो उसका रिजल्ट आया होगा ना, हाँ कुछ तो रिजल्ट आया होगा। रिजल्ट एक तरह से क्या आया आप देखें यहाँ पे, ये जो ड्राफ्ट था ना बेसिकली ये एक्सेप्ट नहीं होता है, not accepted. इनको क्या बोल देते हैं ये लोग, काउंसिल वाले लोग, governor general of Indian council क्या बोल देते हैं कि आप ना सुधार करके आइए, ठीक है, अमेंड कीजिए फिर आइए। फिर क्या होता है, ये टाइमलाइन को आप लोग ध्यान में रखेंगे। 1837 में, 1837 में क्या होता है, अब देखिए, आप मान लीजिए आप किसी डांस शो में गए अपना डांस दिखाने के लिए और आप पहली बार में रिजेक्ट हो जाते हैं, आपको जज बोल दिए, रेमो बोल दिए आपको कि आप ना जा कर के प्रैक्टिस कीजिए, अपने आप पे काम कीजिए, सुधार कीजिए, फिर आइए। सेम सिचुएशन यहाँ पे था, ये लोग 1837 बेसिकली इनको बोल दिया गया एक्सेप्ट नहीं हुआ, तो ये लोग बेचारे लोग फिर से काम किए, क्या ये लोग फिर से काम किए। उसके बाद क्या होता है, ये लोग काम किए, काम करने के बाद फिर ड्राफ्ट तैयार किए, फिर ड्राफ्ट किए, फिर 1837 में फिर ड्राफ्ट तैयार करने के बाद फिर ये लोग सबमिट किए।
अब, अब इस बार आप लोग बताएंगे सबमिट किसके पास किएंगे, करेंगे? Governor general of India council के पास, ठीक है, इनके पास ये लोग सबमिट किए, लेकिन फिर से इनको ठीक नहीं लगा, फिर से क्या हो गया, ये, ये रिजेक्ट हो गया, या इसको आप बोल सकते हैं not accepted, ठीक है। फिर से ये जो 1837 का ड्राफ्ट था ना, ये एक्सेप्ट नहीं होता है। बेसिकली ये रिवाइज इनको बोला गया, फिर से आप रिवाइज करके आइए। फिर अब आप मान लीजिए फिर गए डांसों में, फिर से आप छट गए, फिर आपको जज साहब बोले कि जाइए एक बार आप फिर से और भी अच्छे से प्रैक्टिस करके आइए। फिर ये लोग प्रैक्टिस में लग गए, ड्राफ्टिंग में लग गए, अपना ड्राफ्ट कर रहे हैं, कर रहे हैं। फिर क्या होता है 1850 में, ठीक है, 1850 में जो प्रैक्टिस था ना डांस का आपका कंप्लीट हो गया। बेसिकली जो ड्राफ्टिंग था ना, ये लोग जो ड्राफ्ट कर रहे थे, ये ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो गया, तो वाज कंप्लीटेड, ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। यहाँ तक I think कोई प्रॉब्लम नहीं। ये एक टाइमलाइन है, आप इसी टाइमलाइन से देखेंगे ना और आपके पास नोट्स होगा बाद में, आप उसको अच्छे से पढ़ेंगे। तो स्क्रीन थोड़ा छोटा है तो बट मैनेज कर लेना है हम लोगों को। 1850 के बाद फिर क्या होता है, फिर हम लोग टाइमलाइन चलेंगे 1856, ठीक है। 1856 में क्या होता है, ये जो ड्राफ्टिंग था ना, इसको प्रेजेंट किया जाता है, ये ड्राफ्टिंग को प्रेजेंट किया जाता है। अब किसके पास प्रेजेंट किया जाता है, presented to the legislative council, legislative council, ठीक है, इसको ध्यान रखना है। 1857 में ये जो ड्राफ्ट अभी कंप्लीट हुआ ना, इसको 1856 में ये काउंसिल के पास प्रेजेंट किया जाता है। और यहाँ पे एक बात मैं आपको बता दूं, 1859 में जिनका सपना था बेचारे वो डेथ कर जाते हैं। बेसिकली 28 दिसंबर को मैकॉले जो थे उनका डेथ हो जाता है, ठीक है, इसको भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान रख लीजिए। तो ये कितना मेहनत की थी, लेकिन ये हम लोगों का Indian Penal Code देखने के लिए बेचारे जिंदा नहीं रही है, बेचारे चले गए। तो हम लोग यहाँ तक देख लिए, 1856 में लेजिस्लेटिव काउंसिल के आगे प्रेजेंट किया गया, ठीक है। दूसरा पेज लेना अपने को, चलो तो 1856 देख लिए। इसके बाद 1859 में मैकॉले का डेथ भी हो जाता है। ये पीनल कोड को बेचारे देख भी नहीं पाते हैं। अब क्या होता है, सिक्स अक्टूबर, सिक्स अक्टूबर 1860, ठीक है, 6 अक्टूबर 1860 को क्या होता है, ipc इनैक्ट होता है, ठीक है। Indian Penal Code जो इतना दिन से ये लोग बेचारे मेहनत कर रहे थे, वो फाइनली जाके 6 अक्टूबर को इनैक्ट होता है। एंड इसी दिन 6 अक्टूबर 1860 को इसको एसेंट भी मिल जाता है, बेसिकली सिग्नेचर भी मिल जाता है, ठीक है। एंड इसके बाद का जो टाइमलाइन है इसको भी ध्यान रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये हम लोगों को पता होना चाहिए। फर्स्ट जैन 1862, ठीक है, फर्स्ट जैन 1862 को क्या होता है, फाइनली ipc कमेंस हो जाता है। तो कहाँ से कहानी स्टार्ट हुआ था, 1834 से। 1834 से लेके 1862 तक हम लोग पूरा कहानी पढ़ चुके हैं। तो फाइनली हम लोग क्या बोल सकते हैं, 1862 में it came, came into force, ठीक है। फोर्स कहाँ हुआ था भाई, ब्रिटिश इंडिया में, ठीक है। It came into force कब हुआ था, 1862 में। और मैं आपको ना यहाँ पे एक दो बात और बता देता हूँ उससे रिलेटेड। ये जो अप्लाइज होता था ना उस टाइम पे, ये सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिश इंडिया में अप्लाई होता था। अभी जस्ट हम लोग देखे ये कहाँ पे फोर्स हुआ था, ब्रिटिश इंडिया में, है ना। ये फोर्स प्रिंसली स्टेट में, प्रिंसली स्टेट हम लोग जानते हैं ना, ये इंडिपेंडेंट होते थे, प्रिंसली स्टेट इंडिपेंडेंट होते थे। तो हम लोग यहाँ क्या बोल सकते हैं, did not apply, did not, ठीक है, did not apply to क्या। तो ये जो अपना ipc था ना, ipc, ये प्रिंसली स्टेट पे अप्लाई नहीं होगा। इसको हम लोगों को क्या करना है भाई, हम लोगों को ध्यान में रखना है इसको। और ये पता है अप्लाई कब तक नहीं हुआ था, नाइनटीन फोर्टीज तक। उसके बाद धीरे धीरे अप्लाई होने लगा। तो हम लोग क्या देखे, 1860 में ipc आ गया और 1860 में उस साल फोर्टी, देखो 1860 का जो 45वां एक्ट था ना, इसका नाम क्या था, आपसे कोई पूछे तो बोलिएगा ipc. तो ipc, अ, फोर्टी फिफ्थ एक्ट था, ठीक है, act number basically act number forty fifth IPC का। तो यहाँ तक I think कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। इसके बाद थोड़ा सा हम लोग एक और देख लेते हैं पार्टीशन का कहानी। फिर क्या होता है 1947 में क्या होता है, ब्रिटिश इंडिया का, ब्रिटिश इंडिया का, इंडिया लिखे ही नहीं देखो, ब्रिटिश इंडिया का ना भाई पार्टीशन होता है 19, ठीक है, ब्रिटिश इंडिया का पार्टीशन होता है। और जाहिर सी बात है उस टाइम तक ब्रिटिश इंडिया में कौन सा कोड चल रहा था, आप खुद से सोचिए, ipc चल रहा होगा ना, क्या चल रहा होगा, तो ipc चल रहा था। तो बेसिकली जब पार्टीशन हुआ इंडिया का, तो इंडिया पता है ना हम लोगों को, एक, एक हो गया डोमिनियन ऑफ इंडिया, एक क्या बना था, डोमिनियन ऑफ पाकिस्तान। तो हम लोग तो एडॉप्ट किए ही किए थे, हम लोग एडॉप्ट किए थे ना, हम लोग एडॉप्ट कर लिए थे ipc को, और पाकिस्तान भी किया था, ऐसा नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान भी तो ब्रिटिश इंडिया का ही पार्ट था ना। तो दोनों हम लोग Indian Penal Code को एडॉप्ट कर लिए। इस एडॉप्ट किसको किए भाई, ipc को, ठीक है ना। और आपको पता है ना, इंडिया, पाकिस्तान भी बाद में जा करके, बेसिकली पाकिस्तान से, पाकिस्तान से बाद में जा करके बांग्लादेश भी सेपरेशन हो गया। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, after the separation, after this, after the separation of Bangladesh from जब बांग्लादेश पाकिस्तान, देखियो यहाँ पे पाकिस्तान में ही पहले बांग्लादेश था, तो जाहिर सी बात है दोनों जगह Indian Penal Code चलता था। बेसिकली पाकिस्तान पीनल कोड चलता था, Pakistan penal code, Indian penal code नहीं, पाकिस्तान पीनल कोड नाम बदल गया था। तो जब बांग्लादेश अलग हुआ पाकिस्तान से, तो, तो भी यहाँ पे यही कोड अपना ipc ही कंटिन्यू रहा, ठीक है। तो हम लोग कोड कंटिन्यूड रहा, ठीक है, इसको ध्यान रखना है, वही कोड अभी तक बांग्लादेश में कंटिन्यू रहा। इसके अलावा, इसके अलावा ये जो कोड है ना, ठीक है, this, this code was also adopted by British colony, ठीक है। ये जो कोड है ना ब्रिटिश कॉलोनी के द्वारा भी अडॉप्ट किया। ये जो Indian Penal Code है ना, ये जो अपना ipc है, ये कुछ उस टाइम, उस टाइम जो ब्रिटिश का कॉलोनी था ना, वो भी, अरे कौन हल्ला कर रहा, तो ब्रिटिश, अरे यार कोई बात नहीं, छोड़ो, बगल में तुम लोगों को नहीं सुनना है, मेरा बात को सुनना है, ठीक है। तो ये जो कोड है ना, ब्रिटिश कॉलोनी, उस टाइम जो कुछ ब्रिटिश कॉलोनी था ना, वो भी इस कोड को अडॉप्ट कर लिया था। किसको, जैसे कि, जैसे कि उस टाइम बर्मा, सेलोन, अभी का श्रीलंका, ये सब जो कंट्री है ना, ये सब उस टाइम ब्रिटिश कॉलोनी था। यहाँ भी ब्रिटिश का ही रूल था, जैसे हम लोग में ब्रिटिश का रूल था, यहाँ भी ब्रिटिश का ही रूल था। तो ये लोग भी Indian Penal Code ही फॉलो करते थे। सिंगापुर, ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा आप लोग। उसके बाद एक और कंट्री का नाम लिख लेते हैं हम लोग, ब्रुनाई, ठीक है। ये कुछ कंट्रीज था, यहाँ भी ipc चलता रहा। यहाँ तक I think आप लोगों को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा और हम लोग ipc के बारे में बात कर लेते हैं। अब इसके बाद एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, हम लोग ipc क्यों पढ़ते हैं, why we read IPC। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, आपके अकॉर्डिंग क्या है भगवान जाने। Why we read, आप एक मिनट वीडियो को पॉज करके इस पे ना आप थोड़ा सा सोचिए, ठीक है, इस पे थोड़ा सा सोचिए और आपको आंसर यहीं पे मिल जाएगा। तो सबसे पहले हमारा जो सोसाइटी है ना, हमारा सोसाइटी है, सोसाइटी में कौन रहता है? हम लोग पीपल्स रहते हैं, पीपल रहते हैं। आप सपोज़ कीजिए हमारे सोसाइटी में किसी के साथ रेप हो जाता है, सपोज़ कर लीजिए एक पर्सन है ये, है ना, इसके साथ रेप हो जाता है, ठीक है, ये तो बहुत गलत बात है, फिर भी किसी के साथ ना रेप हो जाता है, तो एक बात बताइए, इसके साथ यदि रेप होता है तो क्या सिर्फ इसके साथ रेप हो रहा है? इससे क्या होता है ना, रेप से पूरा सोसाइटी पे इम्पैक्ट होता है। आप कभी सुने हैं कि सपोज कर लीजिए आप मेरा सौ रुपये लिए, आप खुद सोचिए ना, आपका कोई सौ रुपये लिया, क्या पेपर में आता है? क्या आप हल्ला करते हैं? सोसाइटी को कोई फ़र्क पड़ता है आपके सौ रुपये लेने या नहीं देने से? लेकिन सोसाइटी में यदि किसी का रेप हो जाता है तो हम लोग सारे लोग कैंडल मार्च करते हैं और भी काफ़ी सारा कुछ करते हैं। किसी का मर्डर हो जाता है तो उस पर मूवी बन जाता है। तो बेसिकली ये सब इसीलिए होता है क्योंकि ये सब जो एक्ट है ना, इससे पूरा सोसाइटी पे इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है। जैसे कि रेप है, इससे क्या होता है, पूरा सोसाइटी अपना फियर में आ जाता है, है कि नहीं? तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग क्या समझ रहे हैं ना, रेप हुआ, रेप क्या है भाई, क्राइम है। वो थोड़ा मैं बहक गया, मतलब अब आज भी यार मैं एक न्यूज़ सुना रेप के बारे में, बड़ा दुख होता है सुन के। खैर, तो रेप क्या है, क्राइम है, क्राइम है ना, और क्राइम है बेसिकली क्राइम है। तो ये जो क्राइम है ना, हाँ, सोसाइटी में किसी के साथ क्राइम ना हो, सोसाइटी में अभी हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग क्यों ipc पढ़ रहे हैं, इसी पे हम लोग अभी चर्चा कर रहे हैं। देखो क्राइम, ये जो क्राइम है ना, सोसाइटी में किसी के साथ ना हो, इसको ऐसे ही लिख लेते हैं, ना हो, सोसाइटी में किसी के साथ क्राइम ना हो, इसीलिए हम लोग, इसीलिए हम लोग क्या पढ़ते हैं भाई, सो we study IPC. आप बोलोगे किसी के साथ सोसाइटी में क्राइम ना हो इसीलिए हम लोग ipc पढ़ते हैं, इसका क्या मतलब है भाई, है ना? तुम खुद सोचोगे सोसाइटी में किसी के साथ क्राइम ना हो, इसका क्या मतलब है यहाँ पे? इसका मतलब है, देखो हम लोग क्या पढ़े थे पहले ipc में, Indian Penal Code, इसमें बेसिकली क्या होता है पढ़े थे ना हम लोग, इसमें होता है पनिशमेंट, इसमें होता है पनिशमेंट। अब पनिशमेंट किसके लिए होता है, क्रिमिनल एक्ट के लिए, ठीक है, क्रिमिनल एक्ट के लिए क्या होता है, क्रिमिनल एक्ट के लिए पनिशमेंट होता है। और ये पनिशमेंट कहाँ लिखा हुआ होता है भाई, ये पनिशमेंट ipc में लिखा हुआ होता है। बेसिकली पनिशमेंट एंड तुम बोल सकते हो ऑफेंस, ऑफेंस ये सब डिफाइन होता है ipc में। तो एक एग्जाम्पल और हम लोग लेते हैं। सपोज कर लीजिए आप ना, आ, आप, आप खुद पे सोचिए, सपोज कीजिए आप एक बार क्या करते, चोरी करते और आपको पाँच साल की सज़ा हो जाती। सज़ा मिला, क्या आप नेक्स्ट टाइम चोरी करेंगे? नहीं करेंगे। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, सपोज कीजिए आप ट्रैफिक पे खड़े हैं, आप कोई रूल ब्रेक कर देते हैं, है ना, कोई रूल ब्रेक कर देता है, आपको थाउजेंड रुपीज़ लग जाता है। आप जेबरा क्रॉसिंग कर देते हैं, आपको एक हज़ार रुपये फाइन लग जाता है। अगले बार से ऑटोमेटिक आपका गाड़ी का ना व्हीकल का ब्रेक लग जाएगा, क्योंकि आपको पता है यार मैं रूल तोड़ूंगा तो मुझे सौ रुपये हज़ार रुपये फाइन लग जाएगा। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि पनिशमेंट अवेलेबल है ना, पनिशमेंट के कारण हम लोग रूल ब्रेक नहीं करते हैं। और ये पनिशमेंट कहाँ लिखा हुआ होता है? ये पनिशमेंट लिखा हुआ होता है ipc में, ठीक है। आपको ये हमेशा ध्यान रखना है, ये जो पनिशमेंट है ये कहाँ लिखा हुआ होता है भाई, ये ipc में लिखा हुआ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आया, हम लोग ipc क्यों पढ़ते हैं? पनिशमेंट को जानने के लिए, ठीक है। सोसाइटी में किसी के साथ क्राइम ना हो, किसी के साथ गलत ना हो, और हमारा सोसाइटी को एक तरह से क्या करता है ये क्राइम को क्या करता है ipc. आप जब गौर से देखेंगे ना तो ipc क्राइम को कंट्रोल करता है, ipc क्राइम को कंट्रोल करता है। और यहाँ पे एक सवाल और बन सकता है, हम लोग ipc को क्यों इनैक्ट किए, वाई ipc इनैक्टेड, है कि नहीं? थोड़ा सा फिर वीडियो पॉज करके आप सोचिए यहाँ पे, वाई ipc इनैक्टेड, तो आपको आंसर मिलेगा। अभी जस्ट हम लोग पढ़े ना, अभी जस्ट पढ़े हम लोग, आंसर आपको मिलेगा टू प्रोटेक्ट। प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोग ipc पढ़ते हैं। ipc क्यों इनैक्ट करते हैं हम लोग? प्रोटेक्ट करने के लिए। किसको? इंडिविजुअल को and and society, to protect society. और क्या बोल सकते हैं हम लोग? टू प्रोटेक्ट कंट्री भी लिख सकते हैं हम लोग, टू प्रोटेक्ट कंट्री। अब सवाल है कि किस प्रोटेक्ट तो करेंगे भाई, किसके अगेंस्ट? रॉन्गफुल एक्ट, ठीक है, पब्लिक रॉन्ग, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा आप लोग थोड़ा सा। तो ipc हम लोग इसीलिए पढ़ते हैं कि सोसाइटी में ना किसी के साथ गलत व्यवहार ना हो, बेसिकली क्राइम को कंट्रोल करने के लिए हम लोग ipc पढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि ipc में पनिशमेंट होता है। बेसिकली ipc हम लोगों को क्या बताता है? पनिशमेंट के बारे में बताता है, पनिशमेंट को डिफाइन करता है। इसको हम लोगों को ध्यान में रखना है। टाइम भी लगता है, काफ़ी लंबा हो गया है, फिर भी कोई बात नहीं, आपको बस ये सब कुछ बातें ध्यान में रखना है। अब थोड़ा देखते हैं हम लोग ऑब्जेक्टिव, ठीक है, ये जो ipc है ना, इसका क्या ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? आ, कितना सिंपल है। इसका ऑब्जेक्टिव है बेसिकली एक इंडिया के लिए जनरल पीनल कोड हो, दैट्स ऑल। ऐसा नहीं कि हिंदू है तो उसके लिए अलग कोड हो, मुस्लिम है तो अलग कोड हो, ऐसा नहीं। इसका बेसिकली ऑब्जेक्टिव हम लोग बोल सकते हैं ना, provide a general code, general penal code बोलो अच्छा रहेगा, general penal code for India. Penal means यहाँ पे नज़र आ जाएगा ना हम लोगों को, कोड मीन्स तो कोई भी कोड हो सकता है, पीनल मीन्स यहाँ पे आ जाएगा पनिशमेंट। अब हम लोग देखेंगे basic structure of Indian penal code 1860। अब हम लोग बेसिक स्ट्रक्चर देखेंगे तो I think आप लोग सारे लोगों को पता होगा ipc में ना टोटल 23 चैप्टर है। ipc को टोटल 23 चैप्टर में डिवाइड किया गया है और ये 23 चैप्टर में टोटल 511 सेक्शन है, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं ना सेक्शन को धारा। तो टोटल 511 सेक्शन है इसमें, आप लोगों को ये ध्यान रखना है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है सबको। उसके बाद अपना जो ipc है ना, इसको हम लोग जनरली तीन कैटेगरीज में, तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट होता है इंट्रोडक्टरी प्रोविज़न, इसमें total one two three, basically one two and three, ठीक है, वन टू थ्री प्रोविज़न तक होता है। एंड उसके बाद ये जो फोर्थ वाला है ये जनरल एक्सेप्शन होता है, जिसमें कि आपको टोटल 76 टू 106 तक का सेक्शन आएगा, ठीक है, आपको इसमें ध्यान रखना है। और हम लोग जानते हैं जैसे फर्स्ट चैप्टर है, यहाँ पे फर्स्ट चैप्टर में इंट्रोडक्शन है और फर्स्ट आपका चलेगा सेक्शन वन टू फाइव, उसके बाद फिर जनरल एक्सप्लेनेशन जिसमें कि सिक्स टू फिफ्टी टू ए तक चलता है। देन फिर थर्ड चैप्टर में हम लोग पनिशमेंट के बारे में पढ़ते हैं fifty seven sorry fifty three to seventy five तक। उसके बाद जनरल एक्सेप्शन में हम लोग बेसिकली एक चैप्टर पढ़ते हैं फोर, जिसमें कि सेक्शन 76 टू 106। उसके बाद पीनल प्रोविज़न ऑफ ऑफेंस हम लोगों का है थर्ड कैटेगरी, जिसमें कि हम लोग फाइव टू ट्वेंटी थ्री चैप्टर तक पढ़ते हैं, ठीक है। इसमें कंप्लीट ऑफेंस के बारे में होता है, जैसे कि आप स्टेट के खिलाफ या पब्लिक के खिलाफ बेसिकली जो ऑफेंस होता है ना, उसका भी चर्चा इसमें किया गया है। चैप्टर सिक्स टू फिफ्टीन जो है ये स्टेट के अगेंस्ट, गवर्नमेंट के अगेंस्ट, पब्लिक के अगेंस्ट जो ऑफेंस होता है ना, उसकी बात की गई है। और प्राइवेट पर्सन के अगेंस्ट जो ऑफेंस होता है उसका बात किया गया है सिक्सटीन टू ट्वेंटी टू चैप्टर में, ठीक है। और इसमें सेक्शन two hundred twenty nine to five hundred eleven तक है, इसको आप लोग थोड़ा ध्यान रखिएगा। इसमें one hundred twenty one to two hundred ninety eight तक, ठीक है। हम लोगों को बस ये ध्यान रखना है, ये जो लास्ट वाला कैटेगरी है ना, पीनल प्रोविज़न ऑफ ऑफेंसेस, इसमें टोटल फाइव टू ट्वेंटी थ्री chapter तक है और इसमें टोटल वन हंड्रेड सेवन सेक्शन से लेकर के फाइव हंड्रेड इलेवन तक है। और इस चैप्टर में बेसिकली आपको कंप्लीट ऑफेंस मिल जाएगा, ठीक है। इस चैप्टर में कंप्लीट ऑफेंस आपको मिल जाएगा चैप्टर सिक्स टू ट्वेंटी टू तक, ठीक है। इसको आप लोगों को थोड़ा ध्यान रखना है। इसके बाद जैसे कि चैप्टर सिक्स में क्या है, सेवन में क्या है, इसको आप लोग थोड़ा यहाँ पे पूरा डिटेल में दिया हुआ है, आप लोग इसको पढ़ लीजिए। मैं भी बताऊंगा वही चीज़, आप भी वही चीज़ पढ़ेंगे, टाइम वेस्ट होगा, आप लोगों को ये कर लेना है, ठीक है। थोड़ा सा आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, तीन पार्ट में हम लोग ipc को डिफाइन करते हैं, ठीक है। ये एक्चुअली जनरल प्रिंसिपल है, जैसे Contract होता है ना, Contract में वन टू सेवेंटी सेवन तक जो जनरल प्रिंसिपल होता है उसी तरह से ये भी है, बेसिक स्ट्रक्चर यही है अपना ipc का, ठीक है। चलिए फिर हम लोग, यदि आपको वीडियोस ठीक ठाक लग रहा है, अच्छा लग रहा है, तो आप ये यूट्यूब है, आप इसके साथ क्या करना है आपको पता है। और आपको यदि नोट्स चाहिए, इस चैप्टर का पीडीएफ चाहिए, तो ये अपना टेलीग्राम चैनल है, ठीक है। आप यहाँ पे जाकर के ये लिंक है, आप डायरेक्ट ऐसे लिखेंगे टेलीग्राम पे तो आ जाएगा, और आप यहाँ जाकर के नोट्स ले सकते हैं। इसके अलावा, ठीक है, आप इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक होगा, आप वहाँ से भी आराम से डाउनलोड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और आपको यदि कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप प्लीज़, प्लीज़ जा कर के आप मेरे से पूछ सकते हैं, कोई इसमें इशू नहीं है। मैं आपको फॉलो के लिए नहीं बोलूँगा, इसका टेंशन ना लें आप। आप जा कर के यहाँ पे पूछ सकते हैं, मैं बेसिकली पूछने के लिए बोल रहा हूँ। आपको यदि कोई प्रॉब्लम है तो आप डायरेक्ट इंटरेक्ट मेरे से यहाँ से कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और एक बात, अंत तक यहाँ तक जितने भी लोग देखें, आपको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।